नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल Ayurvedic Upchar में। कैसे हैं आप सभी? आई थिंक स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं हम सभी हरी मेथी का सेवन हमें क्यों करना चाहिए, क्योंकि ये कमाल की औषधि है, तो इसके बारे में जानना भी बहुत ज़रूरी है। सर्दी का मौसम है ये और इसमें ये सबसे अच्छी औषधि है आपके लिए। जी हाँ, सर्दी में इसलिए ये औषधि अच्छी है क्योंकि ये गर्म प्रकृति की होती है, आपको फ़ायदा देती है। क्या क्या फ़ायदे मिलते हैं इसके बारे में आप जानते हैं। ज़्यादातर लोगों को पेट संबंधी समस्याएं परेशान करती हैं, जिसमें से कब्ज और गैस भी शामिल है और इसकी वजह से हजार बीमारियां हमारे शरीर में होती हैं। तो मेथी की हरी सब्जी को खाने से आपका पाचन तंत्र सुचारू रूप से कार्य करता है, अच्छे ढंग से कार्य करता है और कब्ज और गैस की समस्या से आपको निजात मिल जाती है। तो इसीलिए मेथी का सेवन कीजिए। किसी भी मौसम में कर सकते हैं, लेकिन सर्दी में थोड़ा ज़्यादा करेंगे तो भी नुकसान नहीं करेगा। गर्मियों में थोड़ा कम करना होता है क्योंकि ये गर्म प्रकृति की है, लेकिन इससे कब्ज और गैस से आपको राहत मिलती है हर मौसम में। इसके अलावा घर के बड़े बुजुर्गों को आपने सर्दियों में मेथी और मेवे के लड्डू खाते जरूर देखा होगा या सुना होगा कि खाना चाहिए। इसका मुख्य कारण क्या होता है, कभी सोचिएगा। इसके सेवन की मुख्य वजह यह होती है कि जोड़ों के दर्द से आपको मुक्ति मिलती है, यानी कि जोड़ों के दर्द की परेशानी बड़े बुजुर्गों को ज़्यादा होती थी पहले, अब तो कम उम्र में भी लोगों को होने लगी है। तो इसलिए भी मेथी का सेवन करना चाहिए, जोड़ों के दर्द से राहत मिलती है। इसके बीज हों या फिर पत्तियां, दोनों ही जोड़ों के दर्द में समान रूप से फ़ायदेमंद होती हैं, इसलिए इनका सेवन हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा हम आपको बता दें कि मेथी की पत्तियाँ आपके बालों के लिए बहुत लाभकारी साबित होंगी। इसकी पत्तियां पीस करके बालों में लगाने से बाल काले, घने और चमकदार होते हैं, साथ ही साथ बालों का झड़ना भी रुक जाता है। तो इसलिए भी ये कमाल की औषधि है, इसका प्रयोग आप अपना सकते हैं। इसके अलावा पेट में कीड़े होने पर भी मेथी आपके लिए एक सटीक उपचार है। अधिकांशतः बच्चों में यह समस्या होती है। ऐसे में मेथी की पत्तियों का रस निकाल करके बच्चों को एक चम्मच प्रतिदिन पिलाइए, इससे पेट के कृमि मर जाएंगे और बाहर हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। मेथी आपको सर्दी लगने से भी बचाती है। इसका प्रतिदिन किसी न किसी रूप में सेवन करने से सर्दी से बचा जा सकता है और आप इस मौसम की आम स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं जैसे कि सर्दी, खांसी से बच जाएंगे। इसके अलावा मधुमेह के मरीजों के लिए मेथी का सेवन काफ़ी फायदेमंद होता है। अगर आप चाहें तो प्रतिदिन मेथी की पत्तियों का रस निकाल करके पिएं, इससे बढ़ी हुई शर्करा नियंत्रण में हो जाएगा, यानी कि शुगर की बीमारी के लिए ये अच्छी औषधि है। चेहरे की खूबसूरती बढ़ाने में भी यह मेथी कुछ कम गुणवान नहीं है, क्योंकि इसे पीस करके चेहरे पर लगाने से त्वचा में चमक के साथ साथ कसाव आता है। इसके अलावा रूखी त्वचा वालों के लिए यह बहुत लाभदायक औषधि है, क्योंकि यह त्वचा को नमी प्रदान करती है। मेथी की हरी पत्तियों की सब्जी में प्याज डाल करके खाना आपको रक्तचाप की समस्या से छुटकारा दिलाने में मदद करता है। निम्न रक्तचाप यानी कि लो ब्लड प्रेशर वालों के लिए मेथी की मसाले वाली सब्जी बहुत लाभकारी होती है। खासतौर से अदरक और गरम मसाला इसमें काफ़ी ज़्यादा लाभ पहुंचाता है। मेथी की सब्जी का नित्य सेवन करना चाहिए आपको, खास करके सर्दियों में दिल की बीमारियां आपसे दूर रहेंगी। यह दिल का दौरा पड़ने की संभावना को बहुत कम कर देता है और आपके हार्ट को सुरक्षित रखता है, स्वस्थ रखता है। मेथी की सब्जी का प्रतिदिन सेवन या फिर मेथी दाने का चूर्ण प्रतिदिन खाने से आपका वजन नियंत्रण में रहता है और वसा की मात्रा धीरे-धीरे कम हो जाती है। इस तरह से आप अपना वजन भी कम कर सकते हैं आसानी से इसकी सहायता से। इतना ही नहीं, अगर आपको बार-बार पेशाब आने की परेशानी है तो मेथी की पत्तियों का रस आपको बहुत फायदा पहुंचाएगा। इसके रोज सेवन से आपकी समस्या बिल्कुल समाप्त हो जाएगी अगर आपको बार-बार पेशाब आने की समस्या होती है तो। तो इस प्रकार से मेथी का सेवन बहुत जरूरी हो जाता है, खास करके सर्दियों के दिन में। गर्मी में थोड़ा कम कीजिए, लेकिन सर्दियों में मेथी का पराठे आप बना सकते हैं, मेथी की सब्जी बना सकते हैं, सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। या फिर मेथी को जो बीज होते हैं उनको आप भिगो करके और सुबह सुबह खा सकते हैं चबा करके, या हरी मेथी के पराठे बना करके खाइए, वो भी बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए। तो इस प्रकार से आप लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपका वजन ज़्यादा है तो मेथी के पराठे में ऑयल वगैरह नहीं लगाना है आपको, इस बात का ध्यान रखें। यह आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो हम इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं, तो नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।